Hey welcome back to the video. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन के बारे में जो कि आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार के आसपास। इस रेंज में आपको स्मार्टफोन तो बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन एक अच्छा कैमरा स्मार्टफोन बहुत ही कम है। तो हमने इस वीडियो के लिए काफ़ी रिसर्च, रिव्यूज़ और एनालिसिस किया है एंड then उसके अकॉर्डिंग हमने आपको बताया है top five best camera smartphone जो कि आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार के आसपास। इन पांचों स्मार्टफोन का कैमरा तो बेस्ट रहेगा ही प्राइस के अकॉर्डिंग, इसके अलावा बाकी के फीचर्स भी आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा, जैसे कि सभी स्मार्टफोन के अंदर प्रॉपर 5G बैंड्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, सुपर एमोलेड 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले होगा और साथ में ही पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर तो होगा ही, और भी कई सारे कमाल के फीचर्स होने वाला है सभी फोन के अंदर। तो ऐसे में अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार के आसपास है और फिलहाल अपने लिए कोई सा एक best and ultimate smartphone buy करने की सोच रहे हैं, वो भी कैमरा के लिए, तो इस वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो इसलिए हमने इन पांचों स्मार्टफोन को ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। तो हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर फाइव से। एंड नंबर फाइव पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक है, लेकिन बाकी के फीचर्स बहुत ही अच्छे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मोटो जी फिफ्टी फोर फाइव जी के बारे में। इस लिस्ट का सबसे सस्ता फोन है ये, मतलब तेरह से लेकर चौदह हज़ार के बीच में ही मिल जाएगा। क्या कुछ फीचर्स दिया गया है, चलिए जल्दी से जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो इस फोन का back panel P M M M material से बना हुआ है, which is slightly better than the plastic. Eight point nine M M की थिकनेस है एंड 192 ग्राम वेट है। I P fifty to की रेटिंग भी मिल जाती है। Overall design and build quality solid रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है डॉल्बी एटमॉस वाला, एंड स्पीकर की आउटपुट बहुत ही अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android thirteen मिलता है बेस्ड ऑन माई यू एक्स. इस फोन को वन ईयर तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड थ्री ईयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 6000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी लगी हुई है जो कि सपोर्ट करती है 33 वॉट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप आसानी से दे देगा ये फोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.5 इंचेस की full H D plus I P S display जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। टू फोर्टी हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 600 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले अच्छा है, मूवीज वगैरह देखने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा क्योंकि स्टीरियो स्पीकर काफ़ी अच्छी है। कैमरा की बात करोगे तो पीछे की तरफ दो कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये ओ I S support के साथ भी आता है, और सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड और मैक्रो कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। मेन कैमरा काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। ओ I S होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है।
परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है brand new MediaTek Dimensity 7020 वाला 5G chipset. ये चिपसेट सिक्स एन एम पर बना हुआ है, साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही U F S two point two वाला storage, N L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। काफ़ी कैपेबल चिपसेट यूज किया गया है। लॉन्ग सेशन तक गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं बजट के हिसाब से। कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन 14 5G बैंड्स का सपोर्ट करता है, 4G प्लस का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट है। बात करें प्राइस के बारे में तो करंटली आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग चौदह हज़ार रुपये है और हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ये एक कंप्लीट पैकेज है। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात करें फोर्थ नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये एक ऑलमोस्ट ऑलराउंडर पैकेज है। जी हाँ, इस फोन का नाम है Redmi Note 12 5G। फिलहाल ये फोन तेरह हज़ार के आसपास ही मिल रहा है और इस प्राइस के हिसाब से देखें तो ये एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज अच्छा रहेगा, दिखने में काफ़ी क्लीन डिज़ाइन है एंड कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। ओनली एट एम एम की थिकनेस है एंड 188 ग्राम वेट है। I P fifty three की रेटिंग भी है। Overall design and build quality अच्छा है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो ये फ़ोन हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और साथ में ये फ़ोन सिंगल स्पीकर के साथ आता है जिसकी आउटपुट अच्छी है और बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android 12 के साथ आता है ये phone based on MIUI 13। इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड फोर इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। बात करें कुछ मेन फीचर्स के बारे में तो पाँच हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी लगी हुई है और साथ में ही 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। कैजुअल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप आसानी से मिल जाएगा। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की full H D plus super AMOLED display जो कि 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड 1200 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले अच्छा मिलता है, कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखते हैं। एमोलेड पैनल होने की वजह से मूवीज वगैरह देखने के लिए अच्छा रहेगा। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में तीन कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, साथ में ही 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस डिसेंट टाइप का रहेगा, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। परफॉर्मेंस की बात करोगे तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन फोर जेन वन वाला five G chipset, six N M पर बना हुआ है और तीन लाख सत्तर हज़ार के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। इसके अलावा U F S two point two वाला storage, N L P D D R four X वाला रैम है। तो कैजुअल यूजेस में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। लो टू मीडियम सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो सात फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट है और आईआर ब्लास्टर तो है ही।
फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो फिलहाल चार एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये हैं और फिलहाल आपको सभी बैंक के डेबिट और क्रेडिट कार्ड पर दो हज़ार रुपये का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर साढ़े तेरह हज़ार के नीचे बाय कर सकते हैं और इस प्राइस पॉइंट पर मिल रहा है तो चेकआउट कर सकते हैं इस फोन को आप। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात करें अपने तीसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज रहेगा। इस फोन का नाम है realme Narzo 60 5G। आमतौर पर इस फोन का प्राइस अठारह हज़ार के आसपास होता है, लेकिन अभी आपको पंद्रह हज़ार के आसपास ही मिल जाएगा और इस प्राइस पॉइंट पर यह भी बहुत ही अच्छा फोन है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट कर लेते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा ये फोन। ऑरेंज वाला वीगन लेदर से बना हुआ है और ये वाला प्लास्टिक बिल्ड पर। सिर्फ 7.9 mm की थिकनेस है, मतलब काफ़ी पतला फोन है एंड 182 ग्राम वेट है, तो वेट भी कम है। Overall design and build quality में बहुत ही शानदार रहेगा ये फोन। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो ये फोन सिंगल स्पीकर के साथ आता है एंड स्पीकर की आउटपुट काफ़ी सही है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज कर पाएंगे। अच्छी बात यह है कि बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Realme UI 4.0 मिलता है जो कि एंड्रॉइड 13 पर बेस्ड है। realme इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट देगा एंड थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पियर की बड़ी बैटरी है और साथ में ही 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। नॉर्मल यूज में एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.43 इंचेस की full H D plus super AMOLED display जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 180 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड थाउजेंड नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस है। ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, कलर्स कैलिब्रेशन काफ़ी अच्छे से किया गया है, कंटेंट वॉचिंग के लिए अच्छा रहेगा। वैसे कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, मेन कैमरे की ऑप्टिमाइजेशन अच्छी है, फोटो वगैरह सही देखने को मिल जाती है। अगर अल्ट्रा वाइड कैमरा होता तो और भी अच्छा रहता। परफॉर्मेंस सेगमेंट के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 वाला 5G चिपसेट 7 nm पर बना हुआ है और इसका अंततः स्कोर लगभग 4 लाख के आसपास आता है। इसके अलावा UFS 2.2 वाला storage and LPDDR4X वाला रैम है। तो एक लाइन में बोलूँ तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस आपको इशू नहीं होगा, थोड़ी बहुत गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो नाइन फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो फिलहाल आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये हैं। तो पंद्रह से सोलह हज़ार के बीच में बहुत ही सही पैकेज है मेरे हिसाब से, चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
बात करते हैं अपने सेकंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर टू पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहने वाला है और ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज है। खैर इस फोन का नाम है Samsung Galaxy M thirty four five G. Usually इस फोन का प्राइस अठारह हज़ार से ऊपर ही होता है, लेकिन अभी आपको बिना किसी डिस्काउंट के पंद्रह हज़ार के आसपास ही मिल जाएगा। एंड इस प्राइस पॉइंट पर यह भी वैल्यू फॉर मनी फोन रहेगा। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज सिंपल सा रहेगा, कंप्लीट पॉलीकार्बोनेट बॉडी है, 8.8 mm की थिकनेस है एंड 208 ग्राम वेट है, तो हल्का सा हैवी रहने वाला है ये फ़ोन। बाकी overall design and build quality अच्छा रहेगा, सॉलिड है फ़ोन। इसके साथ ही कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है जिसकी आउटपुट अच्छी है और हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो 5G सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। वन you आई फाइव पॉइंट वन पर रन करता है ये फ़ोन, जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पर बेस्ड है। सैमसंग इस फोन को फोर इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट देने वाला है एंड फाइव इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट, जो कि बहुत ही कमाल की बात हो जाती है। और इस फोन में आपको मिलता है सैमसंग का डायलर, मतलब चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ मेन फीचर्स के बारे में। तो इस फोन में लगा हुआ है छः हज़ार मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी, जो कि सपोर्ट करती है 25 वोट फास्ट चार्जिंग को। तो चार्जिंग होने में थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन एक से डेढ़ दिन तक का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.5 इंचेस की full H D plus super AMOLED display, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस में मिल जाती है। ओवरऑल दोस्तों सैमसंग का डिस्प्ले है तो क्वालिटी बहुत ही अच्छी मिल जाती है, काफ़ी पंची कलर देखने को मिलता है, मूवीज़ वगैरह देखने के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन साइड के बेजल्स वगैरह थोड़े से ज़्यादा है, जो कि डेफिनेटली दिखने में थोड़ा सा ओल्ड लगता है। खैर बात करें कैमरा के बारे में तो बैक साइड में तीन कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये ओ एस सपोर्ट के साथ भी आता है। इसके अलावा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 13 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो प्राइस के हिसाब से इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मेन कैमरा काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। ओ एस होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। तो कैमरा के लिए भी इस फोन को आप बाय कर सकते हैं। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है सैमसंग एक्जीनोस 1280 वाला 5G चिपसेट। ये चिपसेट फाइव एन एम पर बना हुआ है। साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साढ़े चार लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। इसके अलावा U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस इशू नहीं होगा आपको। हाँ, ये फ़ोन हैवी यूज के लिए नहीं बना है, बाकी सोशल मीडिया यूज के लिए अच्छा रहेगा। लो टू मीडियम सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो 11 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फ़ोन, 4G प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट है, ऑल्सो एन एफ सी भी है। प्राइस की बात करें तो फिलहाल छः एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग साढ़े सोलह हज़ार रुपये हैं और अभी आपको अमेजोन पर पंद्रह सौ रुपये का कूपन मिल जाएगा जिसे आप ईजिली अप्लाई कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर पंद्रह हज़ार के नीचे मिल जाएगा एंड पंद्रह हज़ार के नीचे डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
वक्त आ गया है अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करने का। तो नंबर वन पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, अगेन इस फोन का भी कैमरा काफ़ी सही रहेगा और साथ में ही बाकी के फीचर्स भी काफ़ी सही है। जी हाँ, इस फोन का नाम है Vivo T two five G. Offer वगैरह लगाकर पंद्रह हज़ार के आसपास ये फ़ोन भी आपको मिल ही जाएगा। वैसे क्या कुछ फीचर्स दिया गया है, चलिए जल्दी से आपको डिटेल में बताते हैं। स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ध्यान रहे कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। सिर्फ 7.8 mm की थिकनेस है, मतलब काफ़ी पतला फ़ोन है एंड 172 ग्राम वेट है, तो वेट भी बहुत कम है। साथ में ही I P fifty four की रेटिंग भी है। तो ओवरऑल डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है जिसकी आउटपुट अच्छी है और हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। अच्छी बात यह है कि बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। फन टच ओ एस थर्टीन पर रन करता है ये phone, which is based on Android thirteen. इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। बाकी ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी दिया गया है बिना अनाउंसिंग वाला। चलिए इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स भी जानते हैं जल्दी से। तो 4500 मिली एम्पेयर की बैटरी लगी हुई है जो कि सपोर्ट करती है 44 वोट फास्ट चार्जिंग को। तो थोड़ी सी छोटी बैटरी है लेकिन फिर भी एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन आपको। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.38 इंचेस की full H D plus super AMOLED display जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 1300 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है, तो काफ़ी ब्राइट रहेगा डिस्प्ले। ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी सही है, पैनल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कॉम्पैक्ट साइज का डिस्प्ले है, बाकी मल्टीमीडिया कंजप्शन के लिए अच्छा रहेगा। कैमरा की बात करोगे तो पीछे की तरफ दो कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और ये ओ एस सपोर्ट के साथ भी आता है। साथ में ही सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एच डी में 60 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से टेन एटी पी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा प्राइस के हिसाब से। मेन कैमरा काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है लगभग हर सिनेरियो में। एंड ओ एस होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन 695 वाला five G chipset, six N M पर बना हुआ है, 4 लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage, N L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। इवन आप मीडियम सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं लॉन्ग सेशन तक। गेमिंग के लिए भी अच्छे से ऑप्टिमाइज कर रखा है वीवो ने इस चिपसेट को। कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन सिक्स फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो करंटली सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ है और अभी आपको दो हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाएगा। तो ऑफर के साथ इस फोन को आप पंद्रह हज़ार के नीचे भी बाय कर सकते हैं अभी भी, तो चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। तो दोस्तों यही थे top five best camera smartphone जो कि आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार के आसपास। प्राइस फ्लैक्चुएट होती रहती है तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और फिलहाल दोस्तों realme 11 5G भी सोलह हज़ार के आसपास मिल रहा है और इस प्राइस पॉइंट पर यह भी काफ़ी सही फोन है। देखना चाहते हो तो देख सकते हो। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।